सो now Brightcom group, अब देखिए यहाँ पर इक्कीस रुपये नब्बे पैसे का प्राइस है, ऑलमोस्ट यहाँ पर डे हाई के आसपास ही क्लोज हुए हैं। और अच्छी बात है, कंपनी का लेटर आया था, उस लेटर ने काफ़ी ज़्यादा असर किया उस वक्त। और आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से शॉर्ट जो है ना वो रुकते हुए नजर आए। इन्हीं चीज़ों की बात करते हैं हम कि भाई अगर ये इस तरीके से थोड़ा सा वर्क कर रहे हैं ना मैनेजमेंट, तो यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग को रोक सकते हैं इस स्टॉक के अंदर। और शॉर्ट सेलिंग बहुत हावी है इसके ऊपर, इसको टारगेट की तरह एक तरीके से देखा जा रहा है। अब यहाँ पर हम डिटेल में बात करते हैं कि यहाँ पर Satyam जो है ना, Satyam, लोग बात करते हैं कि Satyam का फ्रॉड जो है ना, Satyam कंप्यूटर का आपने नाम सुना होगा, काफी फेमस है, देश का सबसे बड़ा अगर कहें तो ये फ्रॉड में आता है। और Satyam computers का फ्रॉड जो है ना वो उसका नाम इससे जोड़कर देखा जाता है कि ये भी जो है वो Satyam कंप्यूटर की तरह ही निकलेगा। क्या कैसे निकलेगा इसके ऊपर डिटेल में समझना बहुत जरूरी है। हम सिर्फ नाम ले देते हैं कि Satyam कंप्यूटर, असल में Satyam कंप्यूटर के अंदर हुआ क्या था कम से कम ये तो पता होना जरूरी है। अगर हम ऐसी बातें करेंगे तो स्टॉक के प्राइस और इन्वेस्टर की जो एक, एक ना मानसिकता जो है ना उसको इस नाम से छूने की मतलब बहुत ज़्यादा चेंजेस आ सकते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि Satyam के अंदर क्या हुआ था, तो हम इसके ऊपर डिटेल में अब समझने वाले हैं। अगर वीडियो लंबी हो रही हो तो आप इसको थोड़ी सी स्पीड बढ़ाकर देखिएगा, ठीक है ना, ताकि ये आप सही से देख सकें। तो Satyam कंप्यूटर सन 2009 का आप ये देखिए हाल आपके सामने है, जरा इस पर गौर करिए। ये हालत हो गई थी शेयर प्राइस की, इस तरीके से फॉल कर रहे थे। ये क्या था, कैसा था भाई? यहाँ पर ये कहानी स्टार्ट होती है बी रामलिंगा राजू से। बी रामलिंगा राजू, अब देखिए बंदा तो ठीक था, लेकिन इसके जो काम थे ना वो थोड़े से अलग हो गए थे। आईटी से हटकर इसने दूसरी जगह निवेश करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि रियल एस्टेट। अब ये कैसे स्टार्ट हुआ देखिए, इन्होंने 1992 में Satyam कंप्यूटर की स्थापना की अपने ब्रदर ऑन लॉ के साथ। इस कंपनी की शुरुआत हुई, कंपनी ने कामकाज स्टार्ट किया है हैदराबाद के अंदर। अब यहाँ पर आप जो है सोच रहे होंगे कि हैदराबाद नाम से यहाँ पर जो है ये bcg भी आती है, हैदराबाद से आपकी Satyam कंप्यूटर भी आती है, तो आप ये ऐसा करेंगे तो देखिए सबसे ज़्यादा आईटी का स्कोप ना उधर की तरफ ही था। स्टार्टिंग ना अगर कहें ना उस उधर से बहुत ज़्यादा स्टार्ट हुई है, बहुत ज़्यादा लोगों ने उस पर इंटरेस्ट दिखाना स्टार्ट किया था, इसीलिए आज भी जो हब की बात करें ना आईटी हब की, तो वो उधर ही है। तो हुआ क्या, आईटी में तो ये काम ठीक ठाक से कर रहे थे, बट इनके अंदर लालच आ गया और पैसे कमाने का, बहुत ज़्यादा पैसे कमाने का। एक बार प्रॉफिट अगर सोच लें कि भाई मेरे को बनाना है तो उसके लिए रास्ते ना अपने आप खुलने स्टार्ट हो जाते हैं। एक बार अगर आप थिंक ये करना स्टार्ट कर दें कि मेरे को पैसे कमाना है, तो रास्ते ना आप अपने आप ढूंढने लगो और वो रास्ते के दरवाजे खुलते जाएंगे। ऐसा ही सेम यहाँ पर हुआ था केस। यहाँ 1993 में क्या हुआ था, रियल एस्टेट बूम आने लगा, स्लोली स्लोली बूम आने लगा। मतलब स्लोली स्लोली तो नहीं कहेंगे, एक शुरुआत एक हो गई थी बूम की, रियल एस्टेट बूम की। तो यूएस के अंदर, यूके के अंदर रियल एस्टेट बूम आने लगा बहुत तेजी से। इसी तरीके से हैदराबाद में भी यही होने लगा, हैदराबाद में भी यही होने लगा, रियल एस्टेट बूम आने लगा। और इसको देखकर रामलिंगम ने क्या सोचा कि यार एक कंपनी बना देते हैं रियल एस्टेट की और उससे हम प्रॉपर्टी बाय कर कर महंगे दामों में बेचेंगे ताकि यहाँ पर प्रॉफिट अर्न कर सकें। तो यहाँ पर, यहाँ पर Satyam का जो उल्टा हो गया ना, S A T Y M, यहाँ पर मैटस, मैटस नाम हो गया था उल्टा। ये यहाँ मैटस इंफ्रा, मैटस रियल एस्टेट नाम से यहाँ पर जो है फर्म स्टार्ट कर दी इन्होंने। और उससे क्या किया इन्होंने, बाय करना स्टार्ट कर दी प्रॉपर्टी हैदराबाद के अंदर। अब बाहर करी ना करी ये तो नहीं पता, लेकिन हैदराबाद में बहुत ज़्यादा सुनते हैं। हैदराबाद के अंदर जगह जगह अच्छी अच्छी प्रॉपर्टी जो है ढूंढ ढांड कर ये मैटस के थ्रू बाय करने लगे। अब यहाँ पर बाय तो करने लगे, बट यहाँ पर पैसे की और ज़्यादा यहाँ पर जो है किल्लत होने लगी कि और प्रॉपर्टी बाय करनी है तो यहाँ पर और यहाँ पर पैसा चाहिए। इस तरीके से अब scam की स्टार्ट हुई। पैसे के लिए यहाँ पर Satyam कंप्यूटर के अंदर ना यहाँ पर हेरा फेरी स्टार्ट कर दी, जैसे कि यहाँ पर फाइनेंशियल फ्रॉड करना स्टार्ट कर दिया। फाइनेंशियल फ्रॉड करना, और ये छोटा मोटा नहीं था, इसके अंदर ऑडिटर भी शामिल थे बहुत सारे, और यहाँ पर सब मतलब बहुत बड़ा था। आप जहां तक जा सकते हैं आपको पता चलेगा कि ये scam कर रहे हैं, तो ऑडिटर क्या बैठ के देख रहा होगा? नहीं, ऑडिटर भी तो मिला होगा ना, नहीं अदरवाइज ऑडिटर पकड़ लेता इनको कि ऐसे क्या हो रहा है, ये क्या मतलब ये क्या आप कर रहे हैं, तो ऑडिटर पकड़ सकता था। लेकिन ऑडिटर भी कहीं ना कहीं उसके अंदर पूरी तरीके से इन्वॉल्व था। फाइनेंशियल यहाँ पर कैसे दिखाते थे कि नेट सेल्स जो है ना वो दिखा दी तंगड़ी, 600 करोड़ की नेट सेल यहाँ पर दिखा दी 2000 करोड़ की, 4000 करोड़ की नेट सेल। अब यहाँ पर क्या हुआ, प्रॉफिट की बात आई तो प्रॉफिट भी यहाँ पर जो है ना 30 करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है अगर, तो उसको 300 करोड़ में दिखाकर यहाँ पर खत्म किया। इसके लिए क्या करते थे, ये बैंक स्टेटमेंट जो है ना वो नकली यूज करते थे और दिखाते कि बैंक के अंदर पैसा है, और ऐसे कर करके ऐसे कर करके यहाँ पर जो है इन्होंने तीन सौ पैंसठ, थ्री सिक्सटी फाइव कंपनी यहाँ पर जो है स्टार्ट कर दी, फर्म स्टार्ट कर दी यहाँ पर। और उन फर्मों के अंदर अपने ही फैमिली पर्सन्स के नाम, मतलब यहाँ पर उनके नाम पर खुलवा दी ये फर्म है। अगर कोई माली तक को मतलब डायरेक्टर की पोस्ट यहाँ पर दे दी थी इन कंपनियों के अंदर, अपने फ्रेंड्स अपने कलीग्स, यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर इन्वॉल्व था बड़े लेवल पर। और ये 365 फर्म के अंदर उनको एंट्री दिलवाकर उनके नाम से चलवा रहे थे और प्रॉपर्टी बाय करने लगे। अब यहाँ पर क्या हुआ, मिसमैच यहाँ पर होने लगा। ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर जो है आपका जो गैप है वो तो कहीं ना कहीं फिल करना था। ये ये भी जानते थे कि ये गैप को Satyam के जो हम प्रॉफिट दिखा रहे हैं उस गैप को फिल करने के लिए कुछ ना कुछ तो करना होगा। तो इनसे जो प्रॉपर्टी बेचकर जो प्रॉफिट होता ना वो Satyam के अंदर डाला जाता था ताकि यहाँ पर वो गैप की फिलिंग की जा सके।
इस तरीके से यहाँ पर जो है ये अपने प्रॉफिट को बहुत ज्यादा दिखाते थे, जिसकी वजह से इनके शेयर प्राइस में ना बूम आ गया। Satyam का शेयर यहाँ पर जो है रॉकेट हो गया भाई, कम से कम छह सौ रुपए के आसपास चला गया, छह सौ सात सौ रुपए के आसपास। उसमें क्या है, ये जैसे ही बढ़ता गया Satyam का शेयर प्राइस, वहां पर अपने ये जो शेयर्स है ना, शेयर्स वो बेचते गए और हटते गए। प्रमोटर जो है वो अपने शेयर बेचते गए। मतलब ये बताया जाता है कि सन 2000, नहीं माफ कीजिएगा, ऑलमोस्ट 1999 में यहाँ पर Satyam के पास 24% स्टेक थी महिंद्रा Satyam कंप्यूटर के अंदर। सन 2008 आठ आते आते 2% रह गई थी, पूरी स्टेक सेल कर दी थी यहाँ पर Satyam की। तो ये थी पूरी बात यहाँ पर। अब ये स्टेक बेचकर यहाँ पर जो है पैसे निकाल रहे थे और उससे प्रॉपर्टी पर लगा रहे थे। इसके साथ साथ बचे हुए शेयर्स जो थे ना, बचे हुए शेयर्स का क्या करते थे, ये बैंक को दे देते, बैंक में गिरवी रखते थे और बैंक से जो है ना वो पैसा उठा लेते थे ये, और उस पैसे से बैंक जो है ना पैसा जो देती थी उससे प्रॉपर्टी बाई करते थे। ये था, ये खेल था, ये सबसे बड़ा फ्रॉड था। तो ये रहा Satyam का केस। अब यहाँ पर क्या हुआ, ये गिरे कैसे? ये गिरे इस तरीके से कि 2008 में आपने लेमन क्राइसिस आपने सुना होगा, लेमन ब्रदर्स, लेमन ब्रदर्स का यहाँ पर जो है क्राइसिस आपने सुना होगा, जो यूएस से स्टार्ट हुआ था, पूरे वर्ल्ड में फैल गया था। ये सबसे बड़ा क्राइसिस था, उसमें रियल एस्टेट एकदम तबाह हो गया था। तो इन्होंने क्या किया था, ये तो प्रॉपर्टी खरीदते चले गए, इन्होंने सोचा कि यहाँ पर जो है हम प्रॉपर्टी बेचकर यहाँ पर काम करेंगे, बट यहाँ पर फंस गए। रियल एस्टेट के प्राइसेस गिरने लगे, इनका जो प्लान था वो फेल हो गया। सस्ते में बेचेंगे तो मिलेगा क्या, जो महंगी खरीद रखी है। तो ये इनका काम जो है वो ठप होने लगा। इससे क्या हुआ, ये मिसमैच होने लगा। अब इस मैच को भरने के लिए इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर जो है अपने Satyam में एक अनाउंस किया, ये लास्ट ऑप्शन था ये Satyam का, Satyam computers में अनाउंस किया कि माइटस के fifty percent, fifty one percent stake जो है वो एक्वायर कर लेंगे, Satyam, Satyam एक्वायर करेगा। यही पेज फंस गया। रियल जो ना ये न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में भी शेयर लिस्ट था Satyam कंप्यूटर, पहला मेरे ख्याल से देश का पहला स्टॉक ऐसा होगा जो यूएस के अंदर लिस्ट था, शायद पता नहीं है, लेकिन ये था, ठीक है, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। इनके अंदर बड़े बड़े इन्वेस्टर, इनके अंदर बड़े बड़े यूएस के इन्वेस्टर सब थे Satyam के अंदर इन्वॉल्व, फ्रॉड में इन्वॉल्व नहीं, पैसा लगाए हुए इनके शेयर पर। उन्होंने यहाँ पर जो है इसको समझ में नहीं आया। इनके Satyam के जो प्रमोटर थे उन्होंने तो हाँ कर दिया कि मैटस की इक्यावन परसेंट स्टेक आप ले लो, बट यहीं पर बात हो गई। यहाँ पर जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर था, एफ I I जो थे, उन्होंने यहाँ पर जो है, यहाँ पर इस डिसीजन के ऊपर वो अपना कमेंट देना स्टार्ट किए, वो हमको ये डिसीजन पसंद नहीं है बिल्कुल भी। तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर जो है जो बाहर के जो इन्वेस्टर्स थे उन्होंने यहाँ पर केसेस दर्ज करना स्टार्ट कर दिया Satyam के ऊपर। इस तरीके से Satyam के ऊपर प्रेशर बना बाहर के निवेशकों की वजह से, तो यहाँ पर मैटस को यहाँ पर जो है एक्वायर नहीं कर पाए, मैटस को एक्वायर नहीं कर पाए और उसके बाद यहाँ पर फॉल आना स्टार्ट हुआ, शेयर प्राइस गिर गए, भयंकर फॉल हुआ। सन 2008 की बात थी, लास्ट प्लान फेल हो गया इनका। उसके बाद 2009 में बी राम राम रामलिंगा राजू ने यहाँ पर जो है कबूल कर लिया कि भाई ये मेरा फ्रॉड था, मैं यहाँ पर नकली दस्तावेज दिखाकर ये कर रहा था। उसके बाद scam सामने आया, बहुत बड़ा यहाँ पर बवाल हुआ। तो ये रही पूरी Satyam की कहानी। उसके बाद ऑडिटर पकड़े गए, डायरेक्टर्स पकड़े गए, scam सामने निकला, बहुत बड़ा scam था, सरकार हिल गई, मतलब बाहर तक सब हिल गए जो इन्वेस्टर थे कि ये क्या चल रहा था। अब ये सब हुआ क्यों? क्योंकि 2008 के टाइम हम इतने ज़्यादा जो है ना, इतने ज़्यादा हम जानते नहीं थे चीज़ें। धीरे धीरे जब ये scam हुए तब समझना स्टार्ट हुआ कि ये scam और कित, कितने लेवल, किस लेवल तक के हो सकते थे। तो 2008 में ये फ्रॉड पहले से पकड़ना आसान नहीं था, लेकिन आज का टाइम अगर आप देखो सन 2023, सन 2023 में आपका ये फ्रॉड करना आसान नहीं है। अब कैसे आसान नहीं है जरा ये समझिएगा, लेकिन उसको समझने से पहले पहले Satyam की कहानी को पूरा कर लेते हैं अभी। तो Satyam यहाँ पर जो है यहाँ पर रुका नहीं। अब बात आ गई कि कंपनी यहाँ पर फाइनेंशियली फ्रॉड कर चुकी थी, बैंकों का पैसा फंसा हुआ था, सब कुछ फंसा हुआ था, एक से एक, मतलब इतनी बड़ी कंपनी थी Satyam, कहाँ से कहाँ पहुँच गई सिर्फ इनके चक्कर में। काम वाम अगर ये ठीक से करते तो अच्छा खासा बन सकते थे, ये नेक्स्ट इन्फोसिस बनने की दम रखते, बट इनके जो काम जो करने का तरीका था, इनके अंदर का जो लालच था, वो इनको मार हुआ। यहाँ पर एंट्री हुई सरकार की, बाकी आरबीआई आरबीआई की यहाँ पर एंट्री हो गई। एक कमेटी बनाई गई, उसके अंदर शायद मेरे ख्याल से जो टॉप मेंबर थे, जो चीफ थे, वो दीपक पारेख जी थे। दीपक पारेख जी यहाँ पर आए, यहाँ पर अब ढूंढना स्टार्ट किया कि भाई Satyam कंप्यूटर को बेचना है किसी को, Satyam कंप्यूटर कोई संभाल ले, कोई बढ़िया जो एक ग्रुप है वो संभाल ले। दीपक पारेख जी चले गए महिंद्रा जी के पास, महिंद्रा जी के पास गए और उनसे कहा, इतने कम टाइम में शॉर्ट आउट कर दिया इन्होंने ये पूरा मामला कि लोग, मतलब आज दीपक पारेख जी आप सोच भी नहीं सकते क्या नाम है। मतलब ये अगर हम टाटा जी का नाम लेते हैं, रतन टाटा जी का, जमशेद जी टाटा जी का, तो वो दिग्गज हैं, वो पिलर्स हैं इंडिया के। बट दीपक पारेख की अगर आप हिस्ट्री आप देखेंगे, कोटक महिंद्रा उदय कोटक जी की अगर आप हिस्ट्री हिस्ट्री जो है ना वो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या दिग्गज हैं इस देश के अंदर। तो आपको समझ में आया, दीपक पारेख जी ने महिंद्रा से बात करी, महिंद्रा जी ने कहा कि यहाँ पर जो है Satyam कंप्यूटर को बाय करेंगे। Satyam कंप्यूटर को बाय करने में, करवाने में दीपक पारेख का सबसे बड़ा हाथ था। महिंद्रा जी को सौंपी गई वो कंपनी।
शेयर प्राइस छत्तीस रुपए से रिकवर होकर छह सौ रुपए गया, तब नाम पड़ा उसका महिंद्रा Satyam, ठीक है ना। उसके बाद अब आप जानते हैं टेक महिंद्रा के नाम से इस कंपनी को। तो ये था Satyam computers का scam. अब आपको क्या लगता है, क्या bcg के अंदर यही scam चल रहा है? क्या 2023 के अंदर ये इस तरीके का फ्रॉड करना आसान है, मामूली है? याद रखिएगा कि मैं किसी का फेवर नहीं ले रहा हूं, बट हम ये जानते हैं कि हमारा जो पैन कार्ड है ना, तो हम क्या खरीद रहे हैं क्या नहीं खरीद रहे हैं, इस सारी की सारी जो एक छोटी से छोटी इंफॉर्मेशन है ना, वो आज सरकार के पास है। आरबीआई जानती है कि हम क्या कर रहे हैं, हमारा फाइनेंशियल कैसा है, हम क्या परचेज करते हैं, हर चीज़ जानते हैं। इनकम टैक्स वाले हर चीज़ जानते हैं, सरकार हर चीज़ जानती है, राइट। तो क्या लगता है कि आज Satyam कंप्यूटर जैसा scam करना आसान है? नहीं है यार। वो 2008 की बात अलग थी, आज 2023 है, आज टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और अब वो scam करना आसान नहीं है। सो उम्मीद है आप जो Satyam कंप्यूटर Satyam कंप्यूटर की बात करते हो, ये रहा scam, आपको क्या लगता है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा। Satyam कंप्यूटर का नाम bcg से जोड़ना बंद करें। यहाँ ऑलरेडी बहुत कुछ घट चुका है, 85% यहाँ पर रिटेल की जो वेल्थ है वो जा चुकी है, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टेंशन है। फालतू का ये नाम को जोड़ना और बाकी वगैरह ये सही नहीं है, ऑलरेडी बहुत टेंशन में है सब, तो यहाँ पर शांति बनाए रखें, ज़्यादा बेहतर यही है। ऐसी खबरों का मतलब यूज़ ना करें, मतलब क्या मतलब क्या मिलेगा, सब अपने ही हैं जो फंसे हुए हैं इसके अंदर। ये और अब वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।